अब बाइनमेल में और नमबर थेयरी में बहुत सारी questions ऐसे हैं कि जहां पे हमें एक number का divisibility निकालना है या उसका remainder निकालना है जैसे suppose question है कि अपने को दिया है एक number है n to the power n और अपने को पता करना है कि वो a से divisible है या नहीं और अगर divisible नहीं है तो इसका remainder निकालना है तो यह सारी cases में shortcut यह है कि आप यह number n को express करो कोई integral multiple of a के जैसे suppose k into a और फिल plus or minus r to the power n जहां पे यह जो r है वो आपका 0 से लेके a के बीच में है तो यहां पे इसका remainder आएगा आएगा आपका plus minus r to the power n और अगर यह remainder 0 है तो divisible है और remainder 0 नहीं है तो जो आपका answer आएगा simplify होके वो आपका remainder है जैसे एक example देते हैं कि question है कि remainder बताओ जब 8 to the power 2n minus 62 to the power 2n plus 1 को हम divide करते हैं 9 से तो अब 8 को अपने लिख सकते हैं 9 minus 1 तो यह होगा आपका 9 minus 1 to the power 2n और minus अब 62 को 9 के multiple के रूप में लिखना है तो इसको अपने लिख सकते हैं 9 to 7 minus 1 to the power 2n plus 1 अब यहां पर 9 का multiple है यहां पर 9 का multiple है तो जो remainder आएगा होगा plus minus r to the power n तो यहां पर remainder क्या होगे यहोगा minus 1 की power 2n और यहां minus और क्या होगे अब यहाँ पर question है, find the value of fraction part of 7 to the power 100 upon 5 अब बात करता है, 7 to the power 100 की अब 7 को अपने 5 plus 2 लिख सकता है, लेकिन कोशिश है रहेगी, कि अपने जितना close जा पाएं, जितना remainder 0, 1 इसके आसपास आई, तो जादा बेटर है तो इसको अपने लिख सकता है, 7 square to the power 50, अब 7 square कितना 49, और 49 है आपका 5 into 10 minus 1 to the power 50 यानि कि इसको जब अपने simplify करेंगे, तो इसको remainder आएगा हो आएगा, आपका minus 1 to the power 50, जो कि है आपका 1 के बनाबर यानि इसका मतलब यह जो 7 to the power 100 है, यह कोई 5 का multiple होगा, प्लस उसमें remainder आएगा 1, तो इसको अपने express कर सकते हैं, 5 k plus 1 से, तो जब हम 7 to the power 100 अपन 5 के बात करते हैं, तो यह हो जाएगा, आपका k plus 1 by 5, और इसका जो fraction part value आएगा, वह आएगा, आपका simply 1 by 5, तो इसका जो answer यह remainder बताएगे, जब 1 to the power 1997, plus 2 to the power 1997, 3 to the power 1997 से लेके, 1996 to the power 1997 is divided by 1997, तो अपने क्या करता है, अपने इसको लिखेंगे, 1 to the power 1997 plus 2 to the power 1997 plus 3 to the power 1997, और आसी लिखते चले जाएगे, और यह जो पीछे से terms हैं, यह 1996 को अपने लिखेंगे, 1997 minus 1 to the power 1997, इसको अपने लिखेंगे, 1997 minus 2 to the power 1997, और यह सी लिखते चले जाएगे, तो यह होगे आपका, 1 to the power 1997, 2 to the power 1997, और यहाँ पे, क्या remainder आएगा, यहाँ पे remainder आएगा, minus 2 to the power 1997, यहाँ पे आएगा, minus 1 to the power 1997, क्योंकि odd power है, तो यह cancel होगया, यह cancel होगया, और क्योंकि इसमें number of terms even है, तो सारे terms एक दूसरे हो cancel कर देंगे, तो यह आपका remainder आएगा, जीरो के बराबर, तो जब हम इस expression को 1997 से डिवाइड करेंगे, तो इसका remainder 0 आएगा, अब जैसे equation है, प्रूव करो, 11 to the power n plus 2 plus 12 to the power 2 n plus 1 is divisible by 133, और अपने क्या करता है, अपने इसको लिखेंगे, 11 square, 121 into 11 to the power n, और plus 12 into 12 to the power 2 n, और 12 square जो है, वो जाएगा, आपका 144 to the power n, अब यह आपका 121, 11 to the power n plus 12, और 144 कम लेखेंगे, 133 plus 11 to the power n, अब जब इस second expression को 133 से डिवाइड करेंगे, तो यहापे remainder आएगा, आपका 12 into 11 to the power n, तो इसको फोने लेखेंगे, 121, 11 to the power n, और plus 12 into 11 to the power n, अब यहाँ पर इसको लेखेंगे, 133 into 11 to the power n, तो यहाँ कि इन दोनों के जो combined remainder आएगा, वो 133 से डिवाइड होगा, यहाँ कि पूरा का पूरा expression आपका 133 से डिवाइड होगा, ऐसी ही equation है, जिसमें प्रूव करो, 6 की पार n plus 2 plus 7 की पार 2 n plus 1 divisible है, 43 से, तो इसको भी अपने लेखेंगे, 36 into 6 to the power n, और 7 into 7 square, 7 square मितलब 49 to the power n, अब 49 कितना है, 49 है आपका, 43 plus 6, तो यहाँ कि आपका, 36 into 6 to the power n, प्लस 7, और यह है आपका, 43 plus 6 to the power n, अब यहाँ पर remainder कहेगा, 7 into 6 to the power n आएगा, तो यहाँ 36 into 6 to the power n, प्लस 7 into 6 to the power n, जो कि है आपका, 43 into 6 to the power n, जो कि डिविजबल है 43 से, तो यह है आपका, simple सा shortcut, divisibility problems में, divisibility check करने के लिए, या remainder find out करने के लिए,